स्वागत है आपका the Himalayan study YouTube channel पर। हम आशीष कुमार रस्तोगी आज आपके सामने हम महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आए हैं। इस वीडियो में आज हम आपको दो महत्वपूर्ण सूचनाएँ बताएँगे। पहली सूचना है, उत्तर प्रदेश में बीएड काउंसलिंग की डेट डिक्लेयर हो गई है। और दूसरी सूचना है, उत्तर प्रदेश में UP PET की परीक्षा के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी है। तो देखिए, इसमें पहली सूचना उन अभ्यर्थियों के लिए है जिन्होंने 24 अगस्त 2021 को UP PET की परीक्षा दी है, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट ये पूछ रहे थे हमसे कि सर ये इस परीक्षा में कि नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया अपनाई जाएगी, और काफ़ी स्टूडेंट के समझ में नहीं आ पा रहा है कि नॉर्मलाइजेशन क्या होता है, क्योंकि इससे जो है आपकी रैंक पर बहुत बड़ा अंतर आ जाएगा। जिन अभ्यर्थियों को इस बात का भी ज्ञान नहीं है, क्योंकि ऐसे मान के चलिए कि आपकी इस परीक्षा में जैसे 100 क्वेश्चन पूछे गए थे और किसी अभ्यर्थी ने 70 क्वेश्चन किए हैं, लेकिन उसके जो इसमें यानी कि नेगेटिव मार्किंग के हिसाब से काटने के बाद अगर उनके 45 क्वेश्चन बचते हैं तो इसका मतलब ये है 25 क्वेश्चन उस अभ्यर्थी ने यानी कि गलत कर लिए हैं, जो कट कटा के उनके 45 नंबर आए हैं। तो ये जो गैप है आपका क्वेश्चन लगाने का गैप यानी कि और इसमें सही होने के गैप का जो बीच का अंतर है वो ज़्यादा है, तो इस कंडीशन में आपकी रैंक नीचे आ सकती है। और इसमें सीधा कहने का मतलब ये है कि अगर आपके जो सही क्वेश्चन होने का परसेंटेज अगर आपका ज़्यादा है तो आपकी रैंक की पूरी पूरी संभावना है, ज़्यादा ही नंबर आएंगे आपके। और अगर किसी अभ्यर्थी ने जैसे मान लीजिए कि 70 क्वेश्चन किए हैं और उसके नेगेटिव मार्किंग में काटने के बाद 60 नंबर आते हैं, तो ये परसेंटेज बहुत ही अच्छा माना जाता है। तो इस कंडीशन में रैंक जो है आगे आ जाती है और इस प्रकार की कंडीशन को रेलवे में शामिल किया गया है, यानी कि नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया को। तो इसी प्रकार जो है UP PET की परीक्षा में नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया को अपनाया गया है। और काफ़ी अभ्यर्थियों को इस बात का ज्ञान नहीं था, उन्होंने काफ़ी क्वेश्चनों पर तुक्के लगाए हैं और काफ़ी क्वेश्चन गलत हुए हैं, तो इस कंडीशन में उनकी रैंक नीचे आ जाएगी। और जैसे ही कोई इसकी रिजल्ट के संबंध में जानकारी हमें मिलेगी तो आपको इसी चैनल के माध्यम से सूचना प्रदान कर दी जाएगी।
और जो लोग नए हो हमारे इस चैनल पर, वह हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो ये ध्यान रखें आप कि UP PET का जो रिजल्ट है आपका, वह जल्द ही आने वाला है। और देख सकते हैं आप इसमें साफ-साफ लिखा है कि इस परीक्षा में नॉर्मलाइजेशन की व्यवस्था लागू की गई थी और काफ़ी अभ्यर्थियों ने निर्देश नहीं पढ़े थे, जिसकी वजह से उन्हें जो है नुकसान उठाना पड़ेगा। इसलिए ध्यान रखें आप, ये परीक्षा मीडियम तरीके से कराई गई थी, ज़्यादा भारी भी नहीं थी और ज़्यादा आसान भी ये परीक्षा नहीं थी। तो इसके बाद हम देखते हैं आगे दूसरी महत्वपूर्ण सूचना उन अभ्यर्थियों के लिए है जिन्होंने उत्तर प्रदेश में बीएड एंट्रेंस की परीक्षा दी है और इस परीक्षा का आयोजन 2021 में लखनऊ विश्वविद्यालय के द्वारा कराया गया था। तो इसमें लिखा है कि लखनऊ विश्वविद्यालय द्वारा 6 अगस्त को प्रदेश के चौदह सौ छिहत्तर केंद्रों पर आयोजित उत्तर प्रदेश संयुक्त बीएड प्रवेश परीक्षा की काउंसलिंग तिथि आपकी 17 सितंबर से प्रस्तावित है। प्रवेश परीक्षा की राज्य समन्वयक प्रोफेसर अमिता वाजपेयी ने बताया है कि संयुक्त प्रवेश परीक्षा के स्टेट रैंक धारक अभ्यर्थी लखनऊ विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर लॉगिन करके काउंसलिंग हेतु अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराकर काउंसलिंग शुल्क और अग्रिम शुल्क जमा कर मनपसंद विश्वविद्यालय या कॉलेज का आवंटन कर सकते हैं। तो ये उन अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण जानकारी थी जिन्होंने यानी कि बीएड एंट्रेंस की परीक्षा दी है और इस परीक्षा का आयोजन उत्तर प्रदेश में 6 अगस्त को संपन्न कराई गई थी परीक्षा ये, और इसका जो है रिजल्ट आ चुका है और इसमें सभी की रैंक जारी कर दी गई है। और जो अभ्यर्थी एससी में थे उनकी रैंक एससी के हिसाब से और जनरल के हिसाब से उनकी रैंक आई है, और जो अभ्यर्थी जनरल में थे उनकी रैंक जनरल में ही मानी जाएगी। और जैसे ही कोई हमें इसमें स-, इस संबंध में यानी कि बीएड एंट्रेंस से जो आपका हुआ था अभी, इसकी काउंसलिंग के संबंध में और भी कोई अगर जानकारी मिलती या फिर काउंसलिंग में कोई चेंज होता है तो हम आपको इस चैनल के माध्यम से वीडियो बनाकर प्रोवाइड करा देंगे।
तो जो लोग नए हों वह सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे इस चैनल को। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी थी हमारे इस चैनल के माध्यम से। तो देखते रहिए आप लोग हमारा channel the Himalayan study YouTube channel, और लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।